इस वक्त की कुछ हैम खबरों के साथ मैं हूँ गौरत त्यारी बिहार के बेगु सराय में शनिवार को एहले सुबह हुए सरक हादसे में एक व्यक्ति की दर्दनाक मौत हो गई जबकि इस हादसे में दर्जनो यात्री घायल हो गए हैं हासा बस और ट्रक की टक्कर के दोरान हुआ गायलों का इलाज स्थानिय पियस्सी एवं नीजी नर्सिंग होम में किया जा रहा है घटना बलिया थाना चेतर के छोटी बलिया जानिपूर ढाला की है जानकारी के मुताबिक कटिहार से पटना जा रही चंद्र लोक ट्रैवल्स की बस बेगू सराय के खगडिया जा रही ट्रक के आमने सामने भिसन टक्कर हो गई टकर इतनी तेज थी कि गारी के उपचालक की मौके पर ही मौत हो गई बिहार के बकसर जिले में एक कल्योगी पती ने अपनी पतनी की गला दवा कर हत्या कर दी इसके बाद पती घर में बच्चों को बंद करकर फरार हो गया आपको बता दे कि यह घटना राजपूर थाना छेत्र के रंगाओं की है वही घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और मामला को दर्जगर आरोपी की तलास में जुट गई वही परोसियों के मुताबिक पती पतनी के बीच चल रहे आपसी विवाद की वज़े से ही इस हत्या की घटना को अंजाम दिया गया राजद प्रदेश सध्यक्ष रामचंद पूरवे ने दावा किया है कि बहुत जल्द बीजेपी और जनतादल यूनाइटेड के दरजनों विधायक राजद में शामिल होंगे उन्होंने दावा किया है कि लगातार कई पार्टियों के विधायक हमसे संपर्ख कर रहे हैं साथी उन्होंने कहा कि 5 जुलाई को राजद का स्थापना दिवस हैं और उस दिन ही कई अन्य दल के बड़े नेता राजद में शामिल होंगे जद्यू नेता सफ पूर्वे विधायकल बवलु देव एक बार फिर राष्टिय जन्ता दल में वापस हो बें हैं राजद कार्याले में आयोजीत एक समा रोह में राजद के प्रदेश अध्यक्ष रामचंद पूर्वे ने उन्हें राजद की सदसेता दिलाई आपको बता दे कि बवलु देव के साथ साथ सैंक्रो समर्ठको ने भी राजद का दामन थामा वही राजद के सदसेता ग्रहन करते हुए बवलु देव ने कहा कि खुश दिन के लिए ही मैं भटक गया था लेकिन आज घर वापस आ गया हूँ अब तेजसी यादव के नित्रित्व में राजद को और मजबूत करूँगा श्रंद संसाधन मंत्री विजे कुमार सिन्हा ने कहा है कि बिहार में जो भी आईटी आई कॉलेज गलत तरीके से चलाए जा रहे हैं सरकार उसे बहुत ही जल्द बंद करवाईगी साथ उन्होंने कहा कि जिस आधार पर इन कॉलेजों को मानेता मिली है उसे वो पूरा करें और चात्रों को सही ढंग से सिख्छा मुहिया कराए तब जाकर विभाग उसके बारे में सोचेगी साथ ही उन्होंने कहा कि प्राइवेट आई टी आई अव चात्रों को गुम्राह नहीं कर सकती है हमारी सरकार चात्रों के साथ अन्याय बरदास्त नहीं करेगी बीजेपी विधायक अरुन कुमार सिन्हा ने कहा है कि 26 जून को पूरे बिहार में बीजेपी द्वारा आपात काल दिवस मनाये जाएगा और जन्ता को बताया जाएगा कि किस तरह कॉंग्रेस पाटी ने अपने समय में आपात काल लगा कर जन्ता के अधिकारों को कुछला था साथ इन्होंने कहा कि मुख्य कारिक्रम कायो जन् विध्यापती भवन में होगा जहां उप मुख्य मंतरी शुशील कुमार मोदी भी उपस्थित रहेंगे ख़बरों में फिलाल के लिए इतना है लेकिन देश और दुनिया से जुड़िये तमामें हम जानकारियों के लिए आप लगातार बने रहें citypostlive.com के साथ धन्यवाद